अन्पेड एंड अन्क्लेम्ड डिविडेट सबसे पहले तो समझना होगा कि डिविडेट कहां पर डिक्लेर होता है एन्वल जन्रल मीटिंग में लेट उस एज्यूम एन्वल जन्रल मीटिंग हुआ 30th of September ठीकन एन्वल जन्रल मीटिंग 30th of September 2022 को हुआ ओके नाव काइदा क्या बोलता है इसके पांच दिन के अंदर डाट इस पॉस्ट ऑक्टोबर से पिफ्ट ऑक्टोबर तक कंपनी को सब्सक्राइब किया है एक लाख रुपया डिविडेट ठीक है पूरा मिला कर सो यह एक लाख रुपया कंपनी पांच मीटिंग 30th September को डिक् सेपरेट बैंक अकाउंट में कितना लाख रुपया और डिविडेंड 1st October से 31 October के अंदर दे देना होगा यह लाख रुपया अभी कंपनी ऑनलाइन ट्रैंसफर करती है और चेक देती है ठीक है अब क्या हुआ है कंपनी ने चेक्स देना शुरू कर दिया ऑनलाइन ट्रैंस माइनस होते जाएगा क्लियर होते जाएगा तो एक लाक में से 98,000 रुपीज टेबिट हो चुका है मतलब अभी भी यह 2000 रुपय का बैलन्स बचा हुआ है मतलब कंपनी ने चेक्स दिये बड़ अभी भी सामने वालों ने यह 2000 रुपय क्लेम नहीं किया है तो यह जो 2000 है यह तुम्हारा अनपेड डिविडेंट माना जाएगा कब कंपनी 30 अक्टोबर के बाद यह अनक्लेम्ड है कंपनी ने तो चेक भीज दिया बड़ अभी तक शेरोल्डर ने पैसा उठाया नहीं है तो यह 2000 सप्टेंबर 30 अक्टोबर को क्या माना जाएगा 30 अक्टोबर के कंपनी को यह जो अनक्लेम्ड है कहां पर ट्रंसफर करना पड़ेगा एक सेपरेट बैंक अकाउंड में अनक्लेम्ड डिविडेंड दो हजार रुपए जो था क्योंकि वन लाग रुपीज में से नाइंटीएट थाउजन तो लोगों ने क्लेम कर लिया कितना बज़ा दो ह सो तीस दिन जो है तीस सप्टेंबर के बाद तीस ऑक्टबर के बाद कंपनी को साथ दिन के अंदर एक विदिन सेवन डेज एक अलग अकॉंड में ट्रंसफर करना पड़ेगा जिसको अनपेड डिविडिन अकॉंड बोलते हैं आया समझ मैं सो काइदा क्या बोलता है कि ती तीस ऑक्टबर तक पे करना था पाच ऑक्टबर तक बैंक में ट्रंसफर कर दिया लाग रुपया नंटी एट थाउजन क्लेम हुआ तीस ऑक्टबर तक दो हजार 31st ऑक्टबर को अभी तक बैलन्स में है तो साथ दिन के अंदर 31st ऑक्टबर ठीक है मतलब 6 नवेंबर ये ए अंक्लेम्ड डिविडेंट बोलते हैं आया समझ मैं और ये चीज़ तारीक को ट्रंसफर किया विदिन 90 डेज फ्रॉंग दा अमांट अंपेड डिविडेंट अकाउंट फर एक्जामपल 6 नवेंबर को ट्रंसफर किया इसके 90 दिन के अंदर मतलब नवेंबर डिसेंबर जन सेंटल गवर्मेंट ने वहां पर जो शेरोल्डर जिसने क्लेम नहीं किया है उसका आखरी अड्रेस और जो रकम पेवल है वो सब डिटियल बताना पड़ेगा ठीक है मतलब कंपनी पैसा देना चाहती है बड़ सामने वाले ने अभी तक क्लेम नहीं किया और यह जो ट्रंसफर किया है कंपनी ने कितना 6 नवेंबर को 6 नवेंबर को 2022 को अब सामने यहाले को मौका दिया वेबसाइट में डाला इनफर्म किया होगा इमेल के तुरू लेकिन अभी तक उसने क्लेम नहीं किया तो डू यू एग्री यह जो अन्क्लेम डिविडेंट है अभी तक कंपनी के पास है कितना 2000 रोपया यह साथ साल तक 6 ओफ नवेंबर 2029 तक उस अकाउंट में रहेगा कोई शेर ओल्डर जो नाम था मिस्टर ए या तो उससे चेक गुम गया या पता नहीं चला या एंट्रेस चेंज कर दिया यह साथ साल में क्लेम कर सकता है ठीक है और साथ में से साड़े छे साल सिक्स एंड़ाफ यर्स क्लेम कर लो नहीं क्लेम किया तो साथ साल सिक्स नवेंबर 2029 के बाद ना यह पैसा कंपनी का रहेगा ना यह पैसा शेरोल्डर का रहेगा मिस्टर ए ना कंपनी का रहेगा ना शेरोल्डर का रहेगा कंपनी एक इन्वेस्टर एड्यूकेशन और प्रोटेक्शन पंड में transfer कर देगी पिर ना shareholder claim कर पाएगा ना company claim कर पाएगी company तो वैसे भी claim नहीं कर सकती थी हाँ अब सवाल यह हर साल यह 2000 रुप है किसके पास है company का unclaimed है so company दिखाएगी current liabilities में कि देना बाकी है अभी तक shareholder ने claim नहीं किया तो यह unclaimed dividend जो है company भी रखनी पाएगी उसको हर साल liability के रुप में under current liabilities यह दिखाना पड़ेगा और annual report में भी बताना पड़ेगा कि यह कितना रकम है साड़े 6 साल बाद वो company आखिर का एक लेटर लिखेगी फिर भी नहीं क्लेम वा तो साथ साल भी गए तो company investor education and protection fund government का बनाएवा फंड है यहां पर government बोलते ना लोगों को शेर बाजार और यह सब चीज़ों के awareness के लिए पैसा यूज करते है गवर्मेंट भी पैसा रखेगा नहीं गवर्मेंट लोगों के भलाई के लिए पैसा इस्तमाल करेगा आया समझ मैं तो यह था तुम्हारा अंपेड एन अंक्लेम्ड डिविडेंट का वीडियो थैंक्यू फॉर वॉचिंग